Question number eight, find the numerically greatest term in expansion of three minus two x raise power ten when x is equal to three by four. देखिए Numerically greatest term, अब ये पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, यानी हमें एब्सोल्यूट वैल्यू लेनी है, ठीक है। तो जो भी एक्सप्रेशन हो उसमें आपने पॉजिटिव नेगेटिव से परेशान नहीं होना, चाहे पॉजिटिव टर्म हो या नेगेटिव टर्म हो, नंबर देखना है साथ में किसका सबसे बड़ा नंबर आ रहा है, अलजेब्रिक टर्म्स नहीं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग x is equal to three by four को यहाँ पे डालते हैं, तो ये हो जाएगा three minus two into three by four. अब यहाँ पे देखें टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो इससे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी three minus three divide by two whole raise power ten. जब भी कभी बाइनोमियल एक्सप्रेशन बड़ी पावर्स के साथ हों, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए अच्छा होता है कि आप इसकी पहली टर्म को किसी तरह वन कर दें, तो इसमें से आपने कॉमन ले लेना होता है, जो भी टर्म कॉमन निकल सकती है। तो देखिए थ्री कॉमन निकल सकती है, तो हम लोग इसको थ्री कॉमन निकाल लेते हैं, तो अंदर क्या बच जाएगा, one minus one by two whole whole raise to the power ten. तो ये थ्री की पावर भी टेन है और इसकी पावर भी टेन है। आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्टली नेक्स्ट स्टेप पे स्किप कर सकते हैं, जो बच्चा तगड़ा हो उसको कि थ्री इस पावर टेन, लेकिन अंदर फिर गलती नहीं करनी कि इसकी भी पावर टेन लिखनी है। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो मेथड्स हैं। First method is for common students, जुगाड़ मेथड है और आसान मेथड है पेपर के हिसाब से। Second is for intelligent students, वो आगे इंजीनियरिंग में भी काम आएगा। फर्स्ट मेथड में हम यूज़ करेंगे जनरल टर्म को इस बाइनोमियल के ऊपर, एंड पे इस कांस्टेंट थ्री इस पावर टेन के साथ मल्टीप्लाई भी करेंगे। तो अभी देखते हैं सबसे पहले कि हमारी इसके अंदर आर की वैल्यूज़ क्या होंगी। देखें एन की वैल्यू टेन है तो आर की वैल्यूज़ ज़ीरो से टेन तक होंगी। अब हम लोगों ने जनरल फार्मूला को लिखना है, तो कौन कौन सी टर्म्स हो सकती हैं। देखें Numerically greatest term ढूंढनी है, तो पहली टर्म भी हो सकती है यानी टी ज़ीरो प्लस वन, दूसरी टर्म भी हो सकती है, तीसरी भी हो सकती है, चौथी भी हो सकती है, पांचवी भी हो सकती है टी फोर प्लस वन, आगे भी हो सकती है, आ, मुश्किल है। क्यों? आपको इतना तो अंदाज़ा है ही, जिस तरह Pascal Triangle के अंदर भी था कि टर्म जाती रहती हैं, बीच में से जाके फिर डिक्रीज होना शुरू हो जाती हैं। तो हम लोग अपनी पहली टर्म को आगे खोलते हैं। टी ज़ीरो प्लस वन है तो इसकी एन सी ज़ीरो यानी टेन सी ज़ीरो और a raise power n minus r, a raise power ten minus zero, a क्या है वन है, तो वन की पावर, ये वन कहाँ से है, ये वाली चीज़, ठीक है, one raise power ten minus zero. B की वैल्यू क्या है माइनस वन बाई टू, इसकी पावर ज़ीरो आ गई। तो इसको फर्दर हम लोग आगे सॉल्व करें तो टेन सी ज़ीरो के लिए हम लोग ये Pascal Triangle देख लेते हैं। टेन सी ज़ीरो वन होती है, ठीक है, तो ये वन आ गया, और वन की पावर कुछ भी हो तो आंसर वन ही होता है, और anything raise power zero is one, तो हमारा यहाँ पे पहली टर्म आएगी वन, ठीक है, जो हमारा Numerically greatest term है in expansion of three minus two x square ten. इसको जब ओपन कर रहे हैं तो पहली टर्म हमारी वन आ रही है, लेकिन अभी हमने इससे मल्टीप्लाई नहीं किया। दूसरी टर्म के अंदर जाएँ तो टेन सी वन, तो टेन सी वन की वैल्यू क्या है टेन, वो बाद में लिखेंगे, वन की पावर टेन माइनस वन और माइनस हाफ की पावर वन। अब देखें टेन सी वन की वैल्यू है हमारे पास टेन, और वन की पावर कुछ भी हो तो आंसर वन होता है, और माइनस हाफ की पावर वन हो तो आंसर माइनस हाफ आता है, और ten divided by two five, तो माइनस भी है तो minus five. Ten T two plus one ten C two, one is power ten minus two minus half raise to the two, तो टेन सी टू से हमारी वैल्यू आ जाएगी फोर्टी फाइव। ये आप कैलकुलेटर से भी कर सकते हैं और इस ट्राइंगल से भी और सॉल्व करके भी, ठीक है। वन की पावर कुछ भी हो तो आंसर वन ही आएगा, और माइनस हाफ की पावर टू हो तो माइनस तो ख़त्म हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा और वन डिवाइडेड बाई फोर हो जाएगा, और इससे हमारे पास आंसर आ जाएगा इलेवन पॉइंट टू फाइव। अभी तक देखें नंबर बढ़ता जा रहा है, इसके ऊपर आपने नज़र रखनी है। इस पर आ जाए ten C three, one raise power ten minus three और minus half raise to power three. Ten C three से हमारे पास वैल्यू आ जाती है वन ट्वेंटी, तो वन ट्वेंटी आ गया। वन की पावर कुछ भी आंसर वन ही होता है, और minus half raise power three से नंबर तो माइनस वन ही रहेगा ऊपर, और नीचे आ जाएगा टू रेस पावर थ्री एट, तो ये माइनस वन बाई एट। अब इसको सॉल्व करें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा माइनस फिफ्टीन। अभी भी बढ़ती जा रही है, ठीक है, तो अभी तक तो ये greatest term हमारे पास आ रही है। आगे जाते हैं ten C four, one raise power ten minus three minus half raise to power four. अभी टेन सी फोर की वैल्यू क्या है, zero one two three four, two hundred and ten, और वन की पावर कुछ भी आंसर वन होता है, minus half raise power four even number आएगा और वो होगा वन डिवाइडेड बाई सिक्सटीन। अब देखें इसको इसको सॉल्व करें तो थर्टीन पॉइंट वन टू फाइव। अब देखें कम होना शुरू हो गई है, कांस्टेंट का नंबर न्यूमेरिकल जो था वो इंक्रीज़ होते होते फिफ्टीन आया, अब कम होना शुरू हो गई है। माइनस साइन को तो आपने नहीं देखना, अभी मैं आपको शुरू में बता रहा हूँ, Numerically greatest term देखनी है क्योंकि इसमें एब्सोल्यूट वैल्यू लेनी होती है, प्लस माइनस मैटर नहीं करते। तो अब यहाँ से ये कम होना शुरू हो गया, यानी हमारी यही टर्म जो है हमारी ग्रेटेस्ट होगी numerically, T three plus one यानी टी फोर्थ। तो टी फोर्थ को हम लोग लिख लेते हैं टी फोर्थ, और इसके अंदर अभी हम लोगों ने देखें ये तो इस हिस्से की एक्सपेंशन के अंदर जो फोर्थ टर्म थी वो थी, इससे भी तो मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री रेस पावर टेन से हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे, और इसकी जो वैल्यू निकली थी इसकी एक्सपेंशन में जो फोर्थ पोजीशन पे वो थी माइनस फिफ्टीन, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री रेस पावर टेन की वैल्यू होती है fifty nine thousand forty nine multiply by minus fifteen, value आ रही है minus eight lakh eighty five thousand seven hundred and thirty five. Book से इसको मैच करते हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट आ रहे हैं। अब इसका सेकंड मेथड की तरफ जाते हैं। इस मेथड में ये वाला फार्मूला यूज़ होगा। ये फार्मूला आया कहाँ से है, सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है। ये देखें a plus b raise power n की एक जनरल एक्सप्रेशन है, इसको ओपन करें तो पहली टर्म, दूसरी टर्म, तीसरी टर्म, सो ऑन, और आखिरी टर्म क्या होती है, एन प्लस वन टर्म। क्योंकि जब भी कभी हमारे पास होल पावर के अंदर जो एन होता है, n plus one number of terms होती हैं। जैसे a plus b whole square में पावर क्या है टू, लेकिन टर्म्स कितनी आ रही हैं थ्री। एक पहली टर्म है ए स्क्वायर, दूसरी टू ए बी, तीसरी बी स्क्वायर। इसमें जाते जाते हमारे पास एक टर्म हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि आर प्लस वन टर्म हमारे पास Numerically greatest term है, और उसके साथ एक पिछली टर्म भी लिख लेते होते हैं टी आर। इनके अंदर आर की वैल्यूज़ क्या होती हैं, जो पहली टर्म होती है उसकी आर की वैल्यू होती है ज़ीरो, दूसरी वाली की वन, तीसरे की two and so on n तक।
अब अगर हम लोग ये कहें कि T R plus one is greater than T R, तो यहाँ से हम लोगों ने ये वाला फार्मूला निकालना है। अगर इस टी आर को उठा के इधर ले आए नीचे तो यहाँ पे क्या बचेगा, वन, तो वही ये चीज़ बची है। और इस फॉर्मूले को सिर्फ रटा लगाने का तरीका देखें तो आर प्लस वन और आर तो आप एज इट इज़ लिख लें, आर प्लस वन और आर, सिर्फ आपने जो एडिशनल चीज़ डालनी है इसके इस तरह एन और माइनस लिख लेना है, एन और माइनस। और ऊपर वाली टर्म बड़ी टर्म है तो बी, बी से मैंने याद रखा है बड़ी टर्म, तो बी इधर लिख दिया यानी ये वाली वैल्यू, और ए छोटी टर्म के साथ आ जाएगा आर, आर वाली के साथ। ये तो सिर्फ रटा लगाने वाली चीज़ थी, लेकिन कॉन्सेप्चुअली समझें कि ये इससे बना कैसे है। देखें आपको पता ही है कि आर प्लस वन टर्म का फॉर्मूला क्या है, N C R N N minus R B raise power R, वो आपने इधर लिख दिया टी आर प्लस वन के नीचे। और लेफ्ट साइड पे क्या आ जाएगा, एन सी आर तो नहीं आएगा ना, यहाँ पे तो एन सी आर आ रहा है, यहाँ पे क्या आएगा N C R minus one, क्योंकि एक टर्म छोटी है। और A raise power N minus R यहाँ पे था, वहाँ पे A raise to the power N minus bracket में आर माइनस वन आ जाएगा। और यहाँ पे बी रेस पावर आर है, यहाँ पे क्या आ जाएगा B raise to the power R minus one. अब इसको सॉल्व करते हैं। देखें ये एन माइनस जो है जब ये अंदर गया तो ये माइनस आर और ये प्लस वन हो गया, minus R plus one. Right side वाली टर्म एज इट इज़ रही। अब हम लोग राइट वाली टर्म को एज इट इज़ रखा, थोड़ा सा ओपन करके रखा और नीचे इस साइड वाली टर्म को ले आएंगे। लेफ्ट साइड पे क्या बच जाएगा वन। ये हिस्सा एज इट इज़ नीचे उतारा। अब इस हिस्से में क्या करेंगे हम लोग, देखें ऊपर भी ए वाली टर्म है, नीचे वाली भी ए वाली टर्म है। इस ए की जो पावर्स हैं इनको उठा के हम ऊपर इधर ले जाएंगे, तो जब ऊपर लेकर जाएंगे तो इनकी साइंस जो हैं वो चेंज हो जाएंगे। ये minus N plus R minus one हो जाएगा, माइनस एन प्लस आर और माइनस वन हो जाएगा, जबकि ऊपर पहली जो जो टर्म थी वो तो एज इट इज़ ही रही उसकी। यहाँ पे देखें अब बी को नीचे लेकर आएंगे तो ये इसका जो आर है ये माइनस आर हो जाएगा, तो B R minus one minus R हो जाएगा। अब देखें ये माइनस आर और आर, ये प्लस आर है ये माइनस आर है, ये कट जाएंगे, नीचे सिर्फ बी रेस माइनस वन रह जाएगा। ऊपर ये एन है, ये माइनस एन है, ये कट जाएंगे, ये माइनस आर और प्लस आर है, ये कट जाएंगे। तो हमारे पास ऊपर क्या है ए रेस पावर माइनस वन, नीचे क्या है बी रेस पावर माइनस वन। तो इसको उल्टा कर लेते हैं, बी रेस पावर माइनस वन को नीचे से ऊपर ले जाएंगे तो ये अपर आ जाएगा बी, और ए रेस पावर माइनस वन जो ऊपर है वो ऊपर से नीचे ले जाएंगे तो वो नीचे आ जाएगा ए। तो अब आपको ये तो पता लग गया बी और ए कैसे आया है। इनको अब सॉल्व करके हम लोगों ने ये वाली टर्म निकालनी है। तो चलें N C R divide by N C R minus one. तो सबसे पहले एन सी आर की वैल्यू निकालते हैं जो कि होती है n factorial divided by r factorial into n minus r whole factorial. अब ये नीचे डिवाइड है तो divided by N C R minus one करना है, तो n factorial divided by r minus one factorial और divided by n minus bracket में r minus one whole factorial. अब इस डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, नीचे वाली टर्म्स ऊपर चली जाएंगी, r minus one factorial into इससे क्या बन जाएगा n minus r plus one whole factorial divided by n factorial. N factorial n factorial से कट गया, बाकी सिंप्लीफाई करते हैं। देखें नीचे आर फैक्टोरियल है और ऊपर आर माइनस वन छोटी वैल्यू है, तो आर फैक्टोरियल को हम इतना खोलते हैं कि आर माइनस वन फैक्टोरियल तक चला जाए, तो सिर्फ एक ही टर्म खोलनी है, r into r minus one factorial, दो टर्म्स आ जाएंगे, ऊपर आर माइनस वन फैक्टोरियल आ गया। इस तरह करने से ये होगा कि बाद में हम इनको कट कर सकेंगे। इधर देखिए n minus r plus one whole factorial, n minus r plus one बड़ा है एन माइनस आर से, ठीक है, इसके अंदर एक ज़्यादा है, तो इसको एक टर्म खोलते हैं हम लोग, n minus r plus one into n minus r whole factorial. ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे ये टेन है और ये नाइन फैक्टोरियल है। अगर टेन फैक्टोरियल तो हम उसको खोल सकते हैं ten multiply by nine factorial. नीचे क्या है, r minus one factorial, sorry n minus r whole factorial यहाँ से आया है। अब देखें कौन कौन सी चीज़ें क्रॉस हो रही हैं, n minus one factorial n minus one factorial से क्रॉस हो रहा है और r minus one factorial r minus one factorial से क्रॉस हो रहा है, तो हमारे पास पीछे बच जाता है n minus r plus one divided by r. और ये आप देखें इसको हम लोग उठा के इस फॉर्मूले के अंदर लेके आए, क्योंकि बी और ए तो हम लोगों ने पहले ही निकाल लिया था, सिर्फ इसके अंदर ये वैल्यू डालनी है। तो यहाँ से आ जाता है one lesser than n minus r plus one divided by r और राइट साइड पे बी डिवाइडेड बाई ए। तो ये तो हमारे पास फार्मूले की डेरिवेशन थी, ताकि समझ कर फार्मूला रट्टा लगाया करें। खुदा न खास्ता अगर आपको बोर्ड के एग्जाम में कहीं भूल जाए तो आप जहन लगा के इसको डिराइव भी कर सकेंगे कि कैसे निकाला था। अब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि बहुत आसान हो चुका है। One is lesser than n minus r plus one divided by r और बी डिवाइडेड बाई ए, ठीक है, और इनकी एब्सोल्यूट वैल्यू है ताकि प्लस माइनस से हम लोग परेशान ना हो। अभी इनके अंदर वैल्यूज़ हम लोगों ने डालना शुरू करनी है। देखें एन की वैल्यू तो हमें मालूम है टेन, ये गिवन है। बाकी हम लोगों को बी और ए की वैल्यू भी मालूम है। बी की वैल्यू क्या है, माइनस टू एक्स, और ए की वैल्यू है थ्री। अब नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं और ये हो जाएगा टेन प्लस वन से इलेवन और ये minus r divided by r. इसको हम लोग करेंगे minus two divided by three into x. X की वैल्यू क्या थ्री, थ्री बाई फोर क्वेश्चन में गिवन है। अब इसमें कोई चीज़ क्रॉस हो सकती है, हाँ जी, थ्री और थ्री क्रॉस हो सकते हैं, और बाकी एज इट इज़ लिख लेते हैं। इलेवन सॉरी ये टू मल्टीप्लाई बाई इलेवन कितना हो गया, ट्वेंटी टू माइनस आर से मल्टीप्लाई हुआ तो टू आर और नीचे आ गया फोर आर। इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। Twenty two as it is लिखा, लेफ्ट साइड पे ये ग्रेटर देन का साइन, और फोर आर जब उधर लेके जाएंगे तो ये वन से मल्टीप्लाई होकर फोर आर हो गया, माइनस टू आर को उधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, plus two r. Simple mathematics है। यहाँ पे इन दोनों को सम कर लिया तो ये हो गया six r lesser than twenty two. यहाँ से हम आर की वैल्यू निकालें, सिक्स को उधर लेके जाएँ तो ट्वेंटी टू डिवाइड बाई सिक्स हो जाएगा, तो r is lesser than twenty two divide by six, और ट्वेंटी टू डिवाइड बाई सिक्स को कैलकुलेटर से करें तो आ जाएगी value three point six six. R is lesser than three point six six, लेकिन हमारे पास तो आर की वैल्यू होती है होल नंबर, तो हम लोग कह देंगे कि r is equal to three. अब हमारे पास देखें ये T r plus one value जो हम लोगों ने निकालनी है, मालूम करनी है, उसका फार्मूला हमें याद है बिल्कुल। इसमें हमारे पास एन की वैल्यू क्या है टेन, ए की वैल्यू क्या है थ्री, बी की वैल्यू क्या है माइनस टू एक्स, इसमें एक्स की वैल्यू डालें थ्री बाई फोर और इसको क्रॉस करें टू टू ज़ा फोर, तो बी की वैल्यू आ गई minus three by two. R हमें ऑलरेडी मालूम हम लोगों ने निकाल ली है थ्री है, तो अभी इस टी थ्री प्लस वन के अंदर फार्मूला डालते हैं जो कि टी फोर्थ है, फोर्थ टर्म है। एन सी आर की वैल्यू, एन की वैल्यू टेन और आर की वैल्यू थ्री, तो टेन सी थ्री, ए की वैल्यू थ्री है तो three raise to power ten minus three, B, B की वैल्यू है माइनस थ्री बाई टू और आर की वैल्यू है ऊपर थ्री। इसको सॉल्व करते हैं, टेन सी थ्री की वैल्यू आ जाती है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, ये कैलकुलेटर से कर लें। Three raise power ten minus three यानी थ्री रेस पावर सेवन है, उसकी आंसर आता है two thousand one hundred and eighty seven, और माइनस थ्री बाई टू की पावर क्यूब है तो माइनस का साइन तो रहेगा क्योंकि पावर ऑड नंबर है, और three multiply by three multiply by three twenty seven और नीचे टू की पावर थ्री एट, एट वन ज़ा एट, एट फिफ्टीन ज़ा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी। अब फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे two thousand one hundred and eighty seven multiply by minus twenty seven, इससे हमारे पास आंसर आ जाता है minus eight lakh eighty five thousand seven hundred and thirty five. हम लोग पहले भी इसको सॉल्व कर चुके हैं और ये T three plus one T fourth हम लोग लिख देते हैं, बुक में देख लें, यही आंसर है।